साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। Rajasthan के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot बुरी तरह से फंस गए हैं और सिर्फ Ashok Gehlot ही क्यों, पूरी कांग्रेसी, Rajasthan की पूरी कांग्रेसी भ्रष्टाचार के फंदे में फंस गई है और इसीलिए हर तरफ कांग्रेसी नेताओं में कोहराम मचा है। लेकिन सही मायने में देखें तो प्रधानमंत्री मोदी ने अपने एक कदम से, और मोदी क्यों, सरकार कहिए, सरकार ने अपने एक कदम से Rajasthan के 40 लाख युवाओं का दिल जीत लिया है और वो भी एक झटके में। आपने देखा होगा दोस्तों कि कल एक बहुत बड़ी खबर सुर्खियों में रही हर तरफ, और ये खबर क्या थी? Rajasthan में ED जैसे ही एक्शन में आई, हंगामा मच गया। छोटा बड़ा हर नेता, और Rajasthan की बात नहीं है बल्कि पूरे देश में आपने देखा होगा कि Congress अध्यक्ष से लेकर तमाम नेता बिल्कुल आवाज बुलंद कर रहे हैं। बल्कि मैंने तो देखा सचिन पायलट भी समर्थन में कूद आए हैं। अगर वैसे कहें तो मोदी जी ने तो बड़ा नुकसान कर दिया, लेकिन नहीं, ये एक बहुत बड़ी खबर इसलिए है दोस्तों क्योंकि Rajasthan में Congress की जो असलियत है ना, अब वो सामने आने वाली है। और जैसे ही ED की छापेमारी हुई, आपने देखा होगा कि Ashok Gehlot ने कहा कि ये सब चुनाव की वजह से हो रहा है। ED पर बड़े-बड़े इल्जाम लगाए, टिड्डी दल बता दिया, गुंडागर्दी बताया है, और Congress के लिए मुसीबत चौतरफा क्यों है ये बात भी समझिए। एक तो सीधे ED Ashok Gehlot के घर पहुंच गई, Ashok Gehlot के बेटे Vaibhav Gehlot पर शिकंजा कसा है, तो वहीं दूसरी तरफ Rajasthan Congress के प्रदेश अध्यक्ष वो भी बड़ी मुसीबत में फंस गए हैं और इसीलिए Congress चुनाव का बहाना बनाकर आरोप लगा रही है। लेकिन सच्चाई यह है दोस्तों कि ED छापे का असली महत्व तो चुनाव के समय ही है। मैं उल्टा आपको बता रहा हूं, ये बोल रहे हैं कि चुनाव का समय है इसीलिए ED छापेमारी कर रही है, लेकिन ये चुनाव के समय ही इसका महत्व था। क्यों, ये मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आप ये समझ लीजिए कि किसी भी मामले को Congress झुटला नहीं पा रही है, बहाने जरूर बता रही है लेकिन झुटला नहीं रही है। और इसीलिए मैं आपको एक उदाहरण देता हूं, Vaibhav Gehlot जो Ashok Gehlot के पुत्र हैं, वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि यह मामला ग्यारह, बारह, तेरह साल पुराना है। अब जरा सोचिए भाई, उस समय तो Congress की ही सरकार थी ना, तो क्या वो आपको शिकंजे में ले लेती? बयान सुनिए Vaibhav Gehlot का।
मन आया है और ये मामला तो 12 साल पहले, 13 साल पहले भी यही आरोप लगाए गए थे, तब भी हम लोगों ने इसका जवाब दे दिया। अब 12-13 साल बाद फिर इन्हीं बातों को लेके ED वापस आया है।
देख रहे हैं ना, झुटला नहीं रहे हैं, बोल रहे हैं मामला पुराना है। अरे भाई पुराना है तो ये तो किसी कड़ी में आपके, आपको बुलावा भेजा गया है ना। और जो दूसरा मामला है paper leak का मामला, ये कितना बड़ा आप समझिए, चार साल में जो मैं आंकड़े आपको दिखा रहा हूं, बारह बार Rajasthan में paper leak हुए हैं। और इसमें दोस्तों Rajasthan के चालीस लाख युवाओं को परेशानी झेलनी पड़ी है, जिनके जीवन का कई साल इसी उम्मीद में बर्बाद हो गया कि अब तो एग्जाम देना, इतनी मेहनत किया हमने, भाई सफल होना असफल होना दोनों अलग चीज है। उसके बाद व्यक्ति जीवन के अगले दौर के बारे में सोचता है कि आगे क्या करना है, लेकिन आपने तो परीक्षा ही नहीं होने दी और पूरा बर्बाद कर दिया। और ये जो परीक्षा लीक का मामला है ना दोस्तों, कितना बड़ा है, आपको एक छोटा सा उदाहरण दे रहा हूं। ये ट्वीट देखिए, सोशल तमाशा करके ये ट्विटर हैंडल है, इसने लिखा, देखिए क्या बड़ा इंटरेस्टिंग है, आगे इसके बारे में बताता हूं। Congress के लिए प्रचार करने गया था, लेकिन स्टूडेंट के जवाब ने अजीत अंजुम की मेहनत पर पानी फेर दिया। अब ये ट्वीट मैं आपको क्यों दिखाता, इसमें कोई बहुत मेरी दिलचस्पी थी नहीं, लेकिन इस ट्वीट का जवाब खुद अजीत अंजुम जी ने दिया है तो ये महत्वपूर्ण हो गया। और उन्होंने क्या लिखा आप देखिए, भाई मेरे, ये वीडियो मैंने ही अपलोड किया है, मैंने ही बात की है इन युवाओं से, paper leak पर छात्रों की नाराजगी के बारे में पता था, इसीलिए गया था। इसका मतलब समझ रहे हैं कि उधर के इकोसिस्टम में भी लोगों को पता है कि ये paper leak का मामला कितना बड़ा है। Rajasthan के युवाओं में, लाखों युवाओं में कितना रोष है, कितना गुस्सा है। और इस मामले में दोस्तों ED को कई सारे सबूत मिले, तभी जाकर के Rajasthan के Congress के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा समेत बारह स्थानों पर ED ने छापेमारी की। तो ये मामला आप समझ लीजिए कितना बड़ा है। अब जब ये बच्चे नाराज हैं, उन तक अब ये मैसेज जाएगा कि केंद्र सरकार की एजेंसियों ने, केंद्रीय एजेंसियों ने इतनी बड़ी कार्रवाई की है, तो समझ में तो आएगा ना कि ऐसा नहीं है कि मामला यूं ही पड़ा रहता है, बल्कि कार्रवाई भी होती है। और इसीलिए ये महत्वपूर्ण है और चुनाव के समय ही महत्वपूर्ण है। और जो दूसरा मामला है दोस्तों वो भी देख लीजिए। Ashok Gehlot मुख्यमंत्री हैं, इतनी सारी योजनाएं जितने भी आप दे सकते हैं मुफ्त वाले सब बांट दिए, इनको लग रहा है कि बस अब तो अपनी सरकार आ जाएगी। लेकिन भैया जो भ्रष्टाचार का मामला है वो थोड़ी ना छुप जाएगा। और ये तो ये भी जो घटनाएं हो रही है ना, ऐसा नहीं कि चुनाव के समय हो रही है, मैं आपको वो भी दिखा देता हूं।
अभी ED ने कल इनके बेटे वैभव Vaibhav Gehlot को नोटिस भेजा और कहा कि प्रस्तुत होइए अगले दिन, आपसे सवाल जवाब करना है। अब ये मामला क्या है पहले ये आप समझ लीजिए। दरअसल ये पूरा मामला दोस्तों मुंबई स्थित firm Triton hotels and resorts private limited से जुड़ा है और इस मामले में केंद्रीय एजेंसी ED ने अगस्त और सितंबर में, आप देख लीजिए, जयपुर, उदयपुर, मुंबई और दिल्ली में कई स्थानों पर छापेमारी की थी। और उस दौरान दोस्तों ED ने बताया था कि फेमा जांच Triton hotels and resorts private limited के निदेशक और प्रमोटर शिव शंकर शर्मा और रतनकांत शर्मा के खिलाफ शुरू की गई थी। और जो रतनकांत शर्मा है वो सीएम Ashok Gehlot के बेटे Vaibhav Gehlot के बिजनेस पार्टनर भी बताए जाते हैं। अब ED Vaibhav Gehlot से यह जानना चाहती है कि मॉरिशस की जिस शेल कंपनी के जरिए ट्राइटन होटल में करोड़ों रुपए निवेश के नाम पर आए, उसमें हुआ क्या है, क्योंकि उसमें कई सारे घपलों की जानकारी मिली है दोस्तों। और ED के पास इस बात के सबूत हैं कि होटल के शेयरों को मनमाने दामों पर खरीदा गया। अब यह आरोप है कि इस होटल के जरिए कहीं Vaibhav Gehlot ने हवाला का पैसा देश में तो नहीं लाया। अब जब Vaibhav Gehlot को ED ने बुलाया ना दोस्तों, तो Ashok Gehlot एकदम से परेशान हो उठे। उन्होंने जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो सामने आए या बाकी नेता सामने आए, आप समझ लीजिए कि ED ने सही जगह पर हाथ डाला है और इसीलिए ये छटपटाहट देखने को मिल रही है। और इसीलिए Ashok Gehlot ने इस पूरे मुद्दे को चुनाव से जोड़ दिया और एक नया एंगल देने की कोशिश की। आपको मैं पढ़ के दिखाता हूं, बड़ा इंटरेस्टिंग, आप देखिएगा। देखिए क्या लिखते हैं। दिनांक 25/10/23, 25 अक्टूबर Rajasthan की महिलाओं के लिए Congress की गारंटियां लॉन्च और 26 अक्टूबर Rajasthan Congress अध्यक्ष गोविंद सिंह जी डोटासरा के यहां ED की रेड, मेरे बेटे Vaibhav Gehlot को ED में हाजिर होने का समन। अब आप समझ सकते हैं कि जो मैं कहता आ रहा हूं कि Rajasthan के अंदर ED की रेड रोज रोज इसलिए होती है क्योंकि भाजपा नहीं चाहती कि Rajasthan में महिलाओं को, किसानों को, गरीबों को Congress द्वारा दी जा रही गारंटियों का लाभ मिल सके। गजब एंगल दिया, देख रहे हैं ना। मैं बंगाल वाला भी देख रहा था, वहां बोल रही है कि दुर्गा पूजा खत्म हुआ तो ये लोग ED रेड कर रहे हैं। अरे भाई, मतलब कुछ ना कुछ तो हो ही रहा होगा ना। और Ashok Gehlot की थ्योरी को आप पलट दीजिए, कहीं ऐसा तो नहीं कि भ्रष्टाचार के मामले में फंसे हैं, बहुत सारे मामले में फंसे हैं, इसीलिए आप तमाम तरह की रेवड़ियां दे रहे हैं ताकि लोगों का ध्यान भटकाया जा सके।
अब जरा सोचिए दोस्तों, Ashok Gehlot ये कहकर जनता को बरगलाना चाहते हैं कि महिलाओं को जो कुछ देने का उन्होंने वादा किया उससे ध्यान भटकाने के लिए, उसे रोकने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ऐसा कर रहे हैं। अब कोई भी क्या विश्वास करेगा कि क्योंकि महिलाओं को लेकर जितने काम इस सरकार ने किए उससे पहले तो किसी ने नहीं किए, और महिला नेतृत्व में सशक्तिकरण की बात तो पहली बार इसी सरकार ने की है ना। इसीलिए इसका मतलब साफ है कि आप भ्रष्टाचार से ध्यान भटकाने के लिए ये सब बातें कर रहे हैं। और Rajasthan के मामले में दोस्तों ये बताना जरूरी है, ये याद करना जरूरी है, क्योंकि जब चुनाव सिर पर है तो पिछले पांच साल में आप पर कितने इल्जाम आए, कितने आरोप लगे भ्रष्टाचार के। पूरा एनिमेशन आपको दिखाया, एक छोटा सा आपको हिस्सा तेजी से दिखा रहा हूं। आप देखिए, लाल डायरी घोटाला, इसमें जो Ashok Gehlot के भ्रष्टाचार का लेखा जोखा है, जो इनके ही मंत्री राजेंद्र गुढ़ा सबके सामने लेकर आए थे, और जब ये पेश कर रहे थे तो Gehlot के साथियों ने छीन लिया। और इसमें क्या लिखा था ये भी है ना कि Ashok Gehlot ने सचिन पायलट के विद्रोह को रोकने के लिए किस किस को पैसा दिया था, पूरा ब्यौरा है। ये कौन बोलेगा। और आगे बढ़िए, फर्टिलाइजर घोटाला, इसमें Ashok Gehlot के भाई अग्रसेन Gehlot कैसे फर्टिलाइजर को दूसरे देशों में बेचने का मौका दिया गया, इस पर भी जांच 2022 से शुरू हुई है। ये भी घोटाला ही है। तीसरा paper leak घोटाला, इसके बारे में तो मैं इतनी बात बता चुका, इस पर तो कल छापेमारी भी हो गई। और इस मामले में जो Congress अध्यक्ष हैं गोविंद सिंह डोटासरा, खुद यही जिम्मेदार, मतलब यही एक बड़े आरोपी हैं। और कई सारे रिश्तेदार नेताओं के, अपने रिश्तेदार, मंत्रियों के रिश्तेदार, बहुत सारे लोग दोस्तों हैं। और इस घोटाले में आप देखिए नौकरशाह से लेकर तमाम लोग शामिल हैं, जिसमें बेरोजगारों के साथ, उनके जीवन के साथ खिलवाड़ किया गया है। इसके अलावा आप देखिए मिड डे मील घोटाला, इसमें गृह राज्य मंत्री राजेंद्र यादव ये आरोपी हैं, कई सारे लोग हैं इसमें, ये इनका भी एक नाम है। इसके अलावा जल जीवन मिशन घोटाला, ये भी बीस हजार करोड़ रुपए का घोटाला है। तो कुल मिलाकर के साथियों, एक समय था, आपको याद होगा, जब हर इंसान, हर लोगों के मन में यह भावना होती थी कि जब ये नेता इतने भ्रष्ट हैं तो उन पर कार्रवाई क्यों नहीं होती। तब यह सवाल उठता था कि आखिर बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधे, कौन इन पर शिकंजा कसे, कौन इस पर कार्रवाई करे। लेकिन आज जब इन पर कार्रवाई हो रही है, जब प्रधानमंत्री मोदी ने यह कोशिश की कि जो आरोपी हैं उनके गले में घंटी बांध दी जाए, तो क्या नैरेटिव खड़ा किया जा रहा है कि क्या भ्रष्टाचार के आरोपी हम ही हैं, क्या भाजपा के लोग दूध के धुले हुए हैं, सारे आरोपी हम ही लोग हैं।
अब ऐसी चीजों के लिए दोस्तों मैं आपको एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि जब भी Congress के लोग ऐसा कहें या इंडिया अलायंस के लोग या विपक्षी नेता ऐसा कहें तो उनसे पूछना चाहिए कि इस देश के आधे राज्यों में तो भाजपा की सरकार है भी नहीं, वहां तो विपक्ष की सरकार है, अलग-अलग दलों नेताओं की सरकार है, तो आप भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते? आपको किसने रोका है? जैसे ही आप सवाल पूछेंगे उनके पास कोई जवाब नहीं होगा और तभी आपको पता चल जाएगा कि ये कार्रवाई कितनी जरूरी है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।